नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है Gurukul of Sciences में। मैं dinesh Sharma और सर आज अपन लोग करने वाले हैं probability 1 जो है ना आपकी सिलेबस में probability थ्योरी 1, सर उसके कुछ अल्टीमेट क्वेश्चंस करेंगे। देखो इन क्वेश्चंस के जो आज डिस्कस करेंगे आने के चांसेस आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा है। जो यूनिवर्सिटी आप एग्जाम होगा ना आपका भी फर्स्ट सेमेस्टर का, उसमें सर आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। अभी तक अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि सर हम इसी तरीके से डिस्क्रिप्टिव स्टैट्स जो है पूरा कवर करेंगे यहाँ पे। इनफैक्ट स्टैट्स के जितने भी सब्जेक्ट हैं आपके यूनिवर्सिटी लेवल के, ग्रेजुएशन लेवल के, सारे के सारे वन बाय वन हम कवर करेंगे। तो देखिए जी, पहला सवाल जो है आज का वो क्या कहता है, कहता है in a random arrangement of the word commerce, in a random arrangement of the word commerce, find the probability that all the vowels come together. कहते जी सारे वोवल आपके एक साथ आने चाहिए, इसकी क्या probability है? क्या आपके सारे वोवल एक साथ आए सर, इसकी क्या ही probability है? ये सवाल अपने से जो है चीज पूछना चाह रहा है। अच्छा, probability निकालने की इसमें सर अरेंजमेंट कैसा है अपना? रैंडम अरेंजमेंट है। कैसा अरेंजमेंट है सर अपना? रैंडम अरेंजमेंट है। तो आप लोगों ने मेरे को कमेंट करके बताइएगा कक्षा 11वीं में क्या परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन पढ़ा था। कमेंट में बताइएगा सर मेरे को कि क्या आपने कक्षा 11वीं में कॉम्बिनेशन और परमुटेशन पढ़ा था। आप देखिए रैंडम अरेंजमेंट जो कॉमर्स वर्ड है सर इसके कितने होंगे? ऑल पॉसिबल केस में लिख लूं क्या ऐसे, तो एग्जॉस्टिव केसेस जो इसको हम बोलते हैं ना, exhaustive cases, exhaustive cases sir कितने होंगे? आप देखें ये कितना है जी, 1 2 3 4 5 6 7 8, ऊपर कितना आएगा जी 8 फैक्टोरियल। बहुत बढ़िया। अब सर इसमें कुछ चीजें जो हैं वो रिपीट भी हो रही हैं। क्या रिपीट हो रही हैं बोलो भाई? आप देखें आपका सी वर्ड सर कितनी बारी आ रहा है, 2 बारी आ रहा है क्या? तो नीचे क्या करेंगे हम, 2 फैक्टोरियल इनटू में सर आप चेक करके बताएं क्या एम भी 2 बारी आ रहा है, तो इनटू में एक और 2 फैक्टोरियल। और देखें आप कोई और भी 2 वर्ड आ रहा है क्या सर, ये रहा ई, ई भी कितनी बारी आ रहा है, 2 बारी, तो 2 फैक्टोरियल। सर ये आ गए आपके एग्जॉस्टिव केसेस। ठीक है सर। अब देखो हमें क्या कहता है कि सारे वोवल जो है ना वो एक साथ आने चाहिए। तो सर जब भी ऐसा सवाल आए ना, इसमें पहले आप छांट लें वोवल है कौन कौन से। इसमें वोवल है सर ओ है, ई है और ई है, ओ ई ई यही है ना। आप देखें इन 8 में से इन 3 वर्ड को जरा हटा दें। अब सर वर्ड कितने बचे आपके पास, 5 बचे। कौन कौन से वर्ड बचे एक बारी बताना मेरे को। आपके पास सी बचा, आपके पास 2 बारी एम जो है वो बचा हुआ है, आपके पास सर आर बचा हुआ है और आपके पास सी बचा हुआ है। यही 5 वर्ड बचे हुए हैं। सर सवाल ये कह रहा है कि इन तीनों ने एक साथ आना है, तो एक साथ आने के लिए आप क्या करते हैं, इसको ना एक ही आप अल्फाबेट मानते हैं, इस पूरे इन तीनों को। तो टोटल देखें यहाँ पे, अब टोटल कितने हैं, पांच तो ये थे, एक इसको मान लिया, तो सर यहाँ पे कितने केस हो गए अपने पास, छह फैक्टोरियल हुए क्या, कितने हो गए सर, छह फैक्टोरियल। इन छह फैक्टोरियल में आप देखें दो बारी एम है सर, दो बारी सी है, टू फैक्टोरियल इंटू में टू फैक्टोरियल, ठीक है सर जी। आपसे मैं ऐसे पूछ लूं क्या ये तीनों जो हैं वो अपनी पोजीशन को इंटरचेंज कर सकते हैं, आप कहोगे बिल्कुल कर सकते हैं। तो सर यानी कि ये तीनों आपस में अपनी पोजीशन बदल सकते हैं, उसके लिए सर किससे मल्टीप्लाई करेंगे इसको, तीन फैक्टोरियल से। लेकिन लेकिन यहाँ पे सर दो बारी ई भी आ रहा है, तो सर इसको डिवाइड भी करेंगे किससे, टू फैक्टोरियल से। बात आई समझ? तो ये हो गए सर अपने कौन से केसेस, फेवरेबल केसेस हो गए क्या, ये सर कौन से केसेस हो गए अपने, फेवरेबल केसेस हो गए। देखो फेवरेबल केसेस। अब आप देखें सर probability क्या आएगी, फॉर्मूला तो आप जानते ही, उसमें तो उस्ताद हैं जी आप। probability probability किसकी है जी, all the vowels come together है ना, यहाँ पे लिख देंगे all the vowels come together. तो सर फॉर्मूला क्या होता है अपना, favourable cases divided by exhaustive cases या टोटल नंबर ऑफ केसेस। आप देखें सर फेवरेबल केसेस कितने अपने पास, ये रे सिक्स फैक्टोरियल इंटू में three factorial divided by two factorial into में टू फैक्टोरियल इंटू में टू फैक्टोरियल। सर डिवाइड करेंगे आप इसको इस रामायण से, डिवाइड करेंगे तो इसका क्या कर देंगे सर, रेसिप्रोकल कर देंगे क्या, वेरी गुड है। तो इसको मैं ऐसे लिख लूँ क्या, टू फैक्टोरियल इंटू में टू फैक्टोरियल इंटू में two factorial divided by eight factorial. आप देखें सर कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, बताइएगा मेरे को क्या कैंसिल हो रहा है सर, ये पूरी रामायण कैंसिल हो गई। आप देखें अपने पास क्या बचा, six factorial into three factorial. Three factorial को कैसे लिखेंगे, तीन इंटू दो इंटू एक, है कि नहीं सर। एट फैक्टोरियल को कैसे लिखेंगे, eight into seven into six factorial. आप देखें अगेन कुछ कैंसिल हो रहा है आप में, आ, क्या कैंसिल हो रहा है सर, सिक्स फैक्टोरियल से सिक्स फैक्टोरियल। सर और क्या कैंसिल हो रहा है, ये सर फोर पे कैंसिल हो गया, है कि नहीं है। तो सर आंसर कितना आ गया अपना, ऊपर तो आया तीन और सर नीचे क्या आया सात चौक अट्ठाईस। सर ये वो probability आ गई कि इस वर्ड कॉमर्स के रैंडम अरेंजमेंट में आपके तीन जो वोवल थे ओ ई ई, ये तीनों एक साथ आए। लॉजिक समझ आया सबको? थोड़ा सा इसमें क्या है अपना पीएनसी का यूज हुआ है जो हमने कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ा था। सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो अगला सवाल देखें सर, बहुत ही बेहतरीन सवाल है ये। कहता है what is the probability that four S come consecutively in the word Mississippi, है ना। कहता है क्या probability है अपना ये जो वर्ड है सर मिसिसिपी, इसके अंदर चार जो एस आपको दिखाई दे रहे हैं और वो कॉन्सिक्वेंटली आएंगे, कॉन्सिक्वेंटली <laughs> ठीक है सर, मतलब चारों एक के बाद एक, समझ गए ना भाई बात, चारों कैसे आएंगे, एक के बाद एक। तो सर पहले देखते हैं अपने एग्जॉस्टिव नंबर ऑफ केसेस या टोटल नंबर ऑफ केसेस जो है वो क्या होंगे। तो sir total number of case क्या होंगे अपने, क्या कहते हो जी, टोटल नंबर ऑफ केसेस। आप देखें सर ये कितने हैं, जरा अल्फाबेट गिनिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। सर जी ग्यारह फैक्टोरियल डिवाइड बाय कोई रिपीट भी हो रहा है क्या? क्या कह रहे हो जी, आपका एम तो रिपीट नहीं हो रहा, आई कितनी बार रिपीट हो रहा है, एक दो तीन चार, तो डिवाइड में क्या करेंगे फोर फैक्टोरियल इनटू में आप चेक करें कुछ और भी रिपीट हो रहा है। सर एस कितनी बारी रिपीट हो रहा है, चार बारी, इनटू में फोर फैक्टोरियल इनटू में सर कुछ और भी रिपीट हो रहा है, आई चेक कर लिया, एस चेक कर लिया, अब आप कहोगे सर पी भी रिपीट हो रहा है, कितनी बारी रिपीट हो रहा है सर, दो बारी। तो ये अपने आ गए एग्जॉस्टिव नंबर ऑफ केसेस या फिर सर क्या टोटल नंबर ऑफ केसेस है कि नहीं है सर। अब देखते हैं वो क्या कहता है, कहता है चार एस जो है आपके वो लगातार आने चाहिए। मैं क्या है सारे पॉसिबिलिटी बना लेता हूं, उससे क्या आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। देखो थोड़ा लेंदी जरूर होगा क्वेश्चन, मतलब वीडियो जो है इस क्वेश्चन का, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, बट ये है आपको समझने में बड़ी आसानी हो जाएगी सर इससे जो है ना, है कि नहीं है सर। तो ये मैंने ग्यारह पोजीशंस जो है वो मार्क कर ली हैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए इस क्वेश्चन को। अच्छा देखिए किसी को अगर कोई मसला रहता है तो सर डिस्क्रिप्शन में नंबर गिवन है अपना, आप जो इस पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं जो भी अपनी क्वेरी है, स्टैट्स हो या फिर मैथ से रिलेटेड हो, है कि नहीं है सर। जितने भी देखो अगर आपको अच्छा लगता है, समझ आता है पढ़ाया हुआ, आप जो है मेरे को ट्विटर और इंस्टाग्राम या फिर Linkedin पे भी ऐड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सर उनके भी लिंक गिवन है, ठीक है सर। तो देखिए जी पहली पॉसिबिलिटी क्या है, हो सकता है सर ये चारों एस स्टार्टिंग में ही चार पोजीशंस को ऑक्यूपाई कर ले, तो पहला एस, दूसरा एस, तीसरा एस, चौथा एस, एक पॉसिबिलिटी ये है चारों को एक के बाद एक आना है। सर और क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है कि दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा ये पोजीशन जो है ये एक्वायर करें, या फिर क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है सर तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी पोजीशन एक्वायर करें, ये भी तो हो सकती है पॉसिबिलिटी। और आप देखें फिर क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, हो सकता है चार एस ये वाली चार पोजीशन को एक्वायर करें, या फिर ये वाली पोजीशंस को एक्वायर करें, या फिर सर ये वाली पोजीशंस को एक्वायर करें। फंडा समझ रहे हो आप, ये दिखने में आसान है क्वेश्चन बट लॉजिकली बहुत सही है ये।
तो ये सर अपने पास पॉसिबिलिटीज हैं। अगर मैं नंबर दे दूं इन पोजीशंस को तो एक बार ही दे देते तो ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। First position, second position, third position, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth और इलेवेंथ। पहले केस में क्या है, पहले ही चार पोजीशन पे एस है, फिर दो से एक शिफ्ट कर दी, शिफ्ट कर दी। टोटल देखें सर, ये अपना एक पॉसिबल केस हुआ, ये दूसरा हुआ, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां। तो अपने पास ये आठ पॉसिबल केसेस हैं, मतलब आठ ऐसे ये अरेंज हो सकते हैं। अब सर एस का तो हमने जो है वो ध्यान दे ही लिया, अब बाकी जो बचे उनका क्या? ग्यारह में से आपने चार एस माइनस कर दिए। देखो मैं एक की बात करता हूं और पहला जो है ना ये अपना इसको लेते हैं, ठीक, इससे मैं आपको समझाता हूं। आपने शुरू की चार पोजीशन पे तो एस फिल कर दिया है कि नहीं है, बाकी सात पोजीशन पे क्या क्या वर्ड बचे हुए हैं अपने पास सर? अभी अपने पास एम बचा हुआ है, अपने पास कितने आई बचे हुए हैं, चार आई बचे हुए हैं, और चार एस तो हमने भर ही दिए हैं, और दो पी बचे हुए हैं। ये सात अल्फाबेट अपने बचे हैं। इन सात अल्फाबेट को, पहले केस की बात कर रहा हूं सिर्फ, इन सात अल्फाबेट को इन सात पोजीशन में कितने तरीके से सर भरा जा सकता है, क्या कहते हो? Seven factorial, seven factorial divide में आ, कुछ रिपीट भी हो रहा है सर, बिल्कुल हो रहा है, चार बारी आपका आई रिपीट हो रहा है तो डिवाइड बाय फोर फैक्टोरियल। और सर पी कितनी बारी रिपीट हो रहा है, दो बारी रिपीट हो रहा है क्या, दो फैक्टोरियल आ गया। ये बात हुई इस एक केस की। आपके पास सर केस कितने हैं, आठ है। आप क्या करोगे इसको आठ से मल्टीप्लाई। आप कहोगे सर आपने चार एस क्यों कंसीडर नहीं किए? आप देखें चार एस को किस तरीके से अरेंज किया जा सकता है, फोर फैक्टोरियल, क्या चारों ही एस रिपीट है, तो ये क्या हो जाएगा four factorial divide by four factorial. Sir आप इसको लिखे ना लिखे कोई मसला ही नहीं है, लॉजिक समझ गए। तो ये क्या आ गए अपने पास, मैं बोल दूं क्या ये फेवरेबल केसेस है क्या, seven factorial into eight divide by four factorial into two factorial. Comment में मेरे को बताइएगा किस किस को ये फेवरेबल केसेस जो है वो समझ आए, ठीक है सर। अब देखें probability क्या होगी, फेवरेबल केसेस डिवाइड में टोटल नंबर ऑफ केसेस। तो probability मैं यहां निकालता हूं, अपने देखें फेवरेबल केसेस क्या है sir, seven factorial into eight divided by four factorial into में टू फैक्टोरियल। और sir total number of cases क्या थे, ये थे, डिवाइड करेंगे तो उसको क्या कर दे सर, रेसिप्रोकल कर दे आपका वो तो। चलो भाई आप कह रहे हो तो आपकी बात थोड़ी टालेंगे, है ना, निकलने तो ऐसे वाला था कि आपकी बात थोड़ी मानेंगे, कोई नहीं। तो फोर फैक्टोरियल इंटू में सर फोर थोड़ा नाइन जैसा बन गया अपना, four factorial divided by eleven factorial. अब सर गेम खेलना स्टार्ट करेंगे। देखो फोर फैक्टोरियल से फोर फैक्टोरियल कैंसिल हो गया अपना। अ, इसको मैं थोड़ा सा और सॉल्व करता हूँ सर। probability आई अपनी seven factorial into eight इंटू फोर, ओहो एक थ्री भी तो उड़ रहा है, टू फैक्टोरियल से टू फैक्टोरियल है ना। फोर फैक्टोरियल कैसे खुलेगा, four into three into two into one divide by eleven factorial है sir, eleven into ten into nine into eight into seven factorial. आप देखें सेवन फैक्टोरियल से सेवन फैक्टोरियल क्या हो जाएगा सर, हैप्पी बर्थडे। अब देखें यहाँ एट से एट का भी हैप्पी बर्थडे, और क्या कैंसिल हो रहा है सर, ये तीन कैंसिल होएगा तीन पे, है कि नहीं है, ये दो कैंसिल होगा पाँच पे सर, और कुछ भी कैंसिल हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है, चलो ठीक है। तो यहाँ पे क्या बचा अपने पास, ऊपर बचा चार, नीचे क्या आएगा, आ, ये कितना हो गया जी, पाँच या पंद्रह, एक सौ पचास, एक सौ पचास और पंद्रह कितने होते हैं जी, एक सौ पैंसठ। सर ये अपना जो है वो आंसर आ गया। ये probability है कि चारों एस आपके लगातार आएंगे। समझ आया ये आप लोगों को? ये क्वेश्चन आपने इलेवेंथ में जरूर किया होगा, बट सर वो परमुटेशन का किया होगा, मिसअपी का, कि कितने वर्ड जो इससे बनाए जा सकते हैं, ऐसे ही किया होगा। कमेंट में मेरे को बताइएगा। और कितनों को समझ आया सर ये भी मेरे को कमेंट में बताइएगा कि जी समझ आ रहा है कि नहीं समझ आ रहा। अभी देखते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट सवाल देखिए सर, कहता है 25 books are placed at random in a shelf. भाई 25 किताबें थी आपके पास, आपने क्या किया, उनको रैंडमली प्लेस कर दिया किसी बुक शेल्फ में। कहता है find the probability that a particular pairs of books shall be always together and never together. कहता है जी आपके पास एक पेयर था, दो किताबें थी, आप ये जानना चाह रहे हैं क्या probability है कि वो दोनों हमेशा एक साथ आए या सर दोनों जो है वो हमेशा एक साथ ना आए, दोनों की probability हमें बतानी है। आप मुझे बताइएगा किसी बुक शेल्फ में 25 किताबों को सर कितने तरीके से जो है वो अरेंज किया जा सकता है, 25 फैक्टोरियल, क्या कहते हो, वेरी गुड। तो sir total number of cases या ना अपने एग्जॉस्टिव जो केसेस होते हैं सर वो कितने आ गए, टोटल नंबर ऑफ केसेस या फिर जो अपने एग्जॉस्टिव केसेस होते हैं वो सर कितने आए, 25 फैक्टोरियल, वेरी गुड। अब आप देखें, आप ये कह रहे हैं कि जी दोनों बुकें हमेशा एक साथ आए, पहले हम निकाल रहे हैं ऑलवेज टुगेदर की probability, तो हम क्या करेंगे, तेईस बुक तो हम जैसे मर्जी फिल कर दें, तेईस बुक तो हम जैसे मर्जी फिल कर दें, उन दो बुकों को ना हम एक बुक मान के चलेंगे। क्या मान के चलेंगे हम सर, एक बुक मान के चलेंगे। तो टोटल बुक कितनी हुई, तेईस तो वो थी, और आप उन दो को जो है एक मान रहे हैं, तो टोटल कितनी हुई सर, ट्वेंटी फोर। इन ट्वेंटी फोर को कितने तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, क्या कहते हो, ट्वेंटी फोर फैक्टोरियल, है कि नहीं है। आपने भाई दो बुक को जो है वो एक मान लिया, इसका मतलब वो दोनों आप जो है एक साथ ही रखेंगे, कहीं पे रखेंगे तो, है कि नहीं है सर। बट ये भी तो दोनों की पोजीशन भी तो आगे पीछे हो सकती है, हो सकता है पहले एक बुक ए आगे रखी गई हो, फिर बुक बी पीछे रखी गई हो।
या ये पॉसिबिलिटी भी है कि बुक बी आगे रखी गई हो, फिर बुक ए जो है वो पीछे रखी गई हो। तो सर इसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, टू फैक्टोरियल से। ये क्या केसेस आ गए अपने पास, फेवरेबल केसेस। मेरे को कमेंट में बताइएगा आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा। ये क्या आ गए अपने पास, फेवरेबल केसेस। तो आप देखें probability, सर किसकी probability, ऑलवेज टुगेदर की probability किसकी, ऑलवेज टुगेदर। सर इसकी probability क्या होगी, फेवरेबल केसेस कितने ऑलवेज टुगेदर के, टू फैक्टोरियल इनटू में ट्वेंटी फोर फैक्टोरियल, और सर नीचे क्या है ट्वेंटी फाइव फैक्टोरियल। इसको सर थोड़ा सॉल्व करते हैं, देखो क्या आएगा अपना two into one, so twenty four factorial, twenty five into twenty four factorial. कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, क्या कह रहे हो, twenty four factorial, very good. तो ये कैंसिल हो गया, तो सर आंसर कितना आया अपना, टू बाय ट्वेंटी फाइव आ गया ऑलवेज टुगेदर का, टू बाय ट्वेंटी फाइव। ये सर probability है। अब कहता है probability बताएं इसकी भी कि वो कभी एक साथ नहीं आती, तो probability किसकी बतानी है सर अब, नेवर टुगेदर है ना, कभी एक साथ नहीं आती। बताओ इतने झगड़ा है उनके अंदर है, नेवर टुगेदर। तो देखिए नेवर टुगेदर को मैं कैसे निकाल सकता हूँ, वन माइनस ऑलवेज टुगेदर, ऐसे कर सकते हैं क्या भाई? दो ही पॉसिबिलिटी है, या तो वो हमेशा साथ आएंगी या वो साथ नहीं आएंगी, और तो क्या केस हो सकता है। तो हम probability ऑफ नेवर टुगेदर को कैसे निकाल सकते हैं sir, one minus probability of always together. बात समझ रहे हैं आप? तो सर इसकी probability कितनी है ऑलवेज टुगेदर की, टू बाय ट्वेंटी फाइव। ये क्या आपके यूनिवर्सिटी जो एग्जाम होते हैं ना उनमें आए हुए सवाल हैं और बहुत ही बढ़िया लेवल के सवाल हैं ये, मतलब इनमें क्या है आपको सोचना पड़ेगा। तो ये सर आपका आंसर आ गया किसका, नेवर टुगेदर का। समझ आया सबको क्वेश्चन, पक्की बात है सर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिर। क्वेश्चन देखिएगा सर क्या कहता है, a five figure number is formed by digits zero one two three four without repetition. Find the probability that the number formed is divisible by four. कहता है जी आपने इन चार पांच डिजिट को यूज करके पांच फिगर का ही नंबर बनाना है, मतलब पांच डिजिट का ही नंबर बनाना है। और सर नंबर कैसा होना चाहिए कि वो चार से डिवाइड हो सके। सर इसकी क्या probability है? सबसे पहले देखो हम ये निकाले क्या कि पांच डिजिट के सर नंबर कितने बनाए जा सकते हैं इनको यूज करके, तो कितना आएगा, पांच डिजिट है, तो आपके मन में क्या आएगा आंसर, फाइव फैक्टोरियल आएगा क्या? बिल्कुल सही भी है, बट समझते हैं सर कुछ मसला है इसके अंदर। मसला क्या है अभी आपको समझ आएगा। देखो आ, मैं से बोलूँ क्या, फाइव फिगर नंबर जो है मेरे पास वो कितने होने चाहिए थे, क्योंकि डिजिट अपन ने पांच यूज करनी है तो पांच फैक्टोरियल होने चाहिए थे, बट सर ऐसा नहीं है। क्यों? पांच फैक्टोरियल में आप ये देखें क्या आपने वो वाले केसेस भी कवर कर लिए, जैसे ये अपने पास पांच प्लेसेस हैं तो इस पांच फैक्टोरियल में सर क्या वो वाले केस भी कवर हो गए जिनके स्टार्टिंग में जीरो आया था, क्योंकि जीरो भी तो है एक डिजिट। और सर अगर स्टार्टिंग में जीरो आया तो क्या वो नंबर फाइव फिगर वाला रहा? नहीं रहा। वो कितना हो गया सर? फोर डिजिट नंबर हो गया। क्या हो गया सर? वो फोर डिजिट नंबर हो गया। देखो तो सर वो फाइव फिगर नंबर तो नहीं रहा फिर, यानी मेरे को समझ आ गया फाइव फैक्टोरियल में से मुझे वो केसेस माइनस करने पड़ेंगे जिनमें स्टार्टिंग में क्या आ रहा है सर? जीरो आ रहा है। और सर स्टार्टिंग में अगर जीरो फिक्स कर दें तो इन चार पोजीशन चार फैक्टोरियल, यानी ये चार फैक्टोरियल नंबर वो हैं जो फोर फिगर नंबर होंगे, फाइव फिगर नंबर नहीं होंगे। तो मुझे तो सिर्फ फाइव फिगर वाले चाहिए। टोटल कितने थे पांच डिजिट से? पांच फैक्टोरियल। पांच फैक्टोरियल में से चार फैक्टोरियल सर वो हैं जो फोर फिगर है, तो वो क्या करने पड़ेंगे इसमें से बोलो? माइनस करने पड़ेंगे क्या सर जी? क्या कहते हो? ये वाला लॉजिक समझ आया? कमेंट में मेरे को बताइएगा कमेंट करके, ठीक है सर। तो फाइव फिगर नंबर टोटल कितने आ गए सर? पांच फैक्टोरियल, ये हो गया माइनस चार फैक्टोरियल, ये कितना होता है? पांच चौक बीस और बीस इंटू छः एक सौ बीस है जी सर। चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस। तो टोटल जो है अपने पास फाइव फिगर नंबर कितने आए? एक सौ बीस में से चौबीस गए, कितने सर बचे अपने पास? छियानवे। तो छियानवे हो गए अपने पास ऑल पॉसिबल केसेस, मतलब छियानवे ऐसे नंबर बनेंगे जो फाइव फिगर नंबर हैं। अब हमें ये जज करना है छियानवे में से सर ऐसे कितने नंबर है फाइव फिगर वाले जो सर चार से डिवाइड हो सके। देखो चार से कब डिवाइड हो सकता है नंबर, और जब जो लास्ट के दो प्लेस है ना ये चार से डिवाइड हो पाए। तो सर अपने पास नंबर क्या है? Zero one two three four, repetition तो अलाउड है नहीं। तो देखो लास्ट में क्या क्या पॉसिबिलिटी है मैं लिखता हूं, आप मुझे बताइएगा। हो सकता है सर लास्ट में जो है वो बारह हो, पहली दो जो लास्ट की जो दो प्लेसेस है ना, ये तीन प्लेस में बना लेता हूं ऐसे ताकि आपको अच्छे से समझ आए। हो सकता है लास्ट के दो प्लेसेस पे कितना हो सर अपना बीस हो, ये भी पॉसिबल है। आगे के तीन प्लेसेस पे कुछ और जाएगा, ठीक है सर। हो सकता है अपना लास्ट के दो प्लेसेस पे सर चौबीस हो, और ये वो है जो चार से डिवाइड हो सकते हैं, कंडीशन है सर अपनी, है ना। और क्या हो सकता है सर चौबीस के अलावा? हो सकता है सर अपना जीरो फोर हो, ये भी पॉसिबल है। आ, हो सकता है लास्ट में क्या हो सर अपने पास चालीस हो, और सर बताएं कुछ पॉसिबल है क्या? बीस हो गया, बारह हो गया, और सर एक रह गया, देखो बातों ही बातों में बत्तीस, ये भी तो पॉसिबल है, है ना सर। तो ये अपने पास पॉसिबिलिटी है कि अगर नंबर इनसे एंड होगा तो हम डैम श्योर हैं वो किससे divisible होगा सर, फोर से अपना divisible होगा। आप देखें ये जो नंबर है, ये, ये और ये, इन तीन प्लेसेस को सर कैसे फिल किया जा सकता है? थ्री फैक्टोरियल, इसके तीन प्लेसेस को भी थ्री फैक्टोरियल, इसके तीन प्लेसेस को भी थ्री फैक्टोरियल। इसमें हम डैम श्योर हैं क्योंकि जीरो वहां यूज हो चुका है तो जीरो सर आगे नहीं आएगा, मतलब ये नंबर हमेशा क्या रहेंगे, फाइव फिगर्ड नंबर रहेंगे। तो तीन फैक्टोरियल ये पॉसिबल है, तीन फैक्टोरियल ये पॉसिबल है, तीन फैक्टोरियल ये पॉसिबल है। तो यहाँ पे लिखते हैं जरा फेवरेबल केसेस। सर देखते रहना इस क्वेश्चन में क्या है, बड़े ही ट्विस्ट है। फेवरेबल केसेस, ये क्वेश्चन वो है सावधानी हटी ते दुर्घटना घटी। तीन बारी तीन फैक्टोरियल मैंने लगाना है, तीन फैक्टोरियल प्लस तीन फैक्टोरियल प्लस तीन फैक्टोरियल। अब इनको देखते हैं सर जरा इनमें क्या मसला है। इन तीन प्लेसेस को आप सर कितने तरीके से जो है वो फिल कर सकते हैं, थ्री फैक्टोरियल सर, बट उसमें आप देखें आपने वो केस भी कवर कर लिया जब पहली डिजिट पे सर जीरो आ सकता है, है कि नहीं है सर? तीन में तो सर जीरो भी आ सकता है, समझ रहे हो ना बात को। तो हमें इन तीन फैक्टोरियल में से वो केस माइनस करने पड़ेंगे जब स्टार्टिंग में क्या आ रहा है सर आपका जीरो आ रहा है। तो अगर स्टार्टिंग में जीरो फिक्स कर दें तो सर अब कितनी प्लेस बचे अपने पास, दो प्लेस, इनको कैसे भरा जा सकता है, दो फैक्टोरियल। तो टोटल केस तीन फैक्टोरियल में से दो फैक्टोरियल क्या करना पड़ेगा अपने को, माइनस छह में से सर दो गया कितना है चार, यानी अगर लास्ट में आपका थर्टी टू है तो चार नंबर ऐसे मिलेंगे आपको जो फाइव फिगर्ड होंगे और फोर से डिवाइड भी होंगे क्योंकि लास्ट में आपने थर्टी टू फिक्स किया हुआ है। ऐसे ही देखें यहां भी सर यही सीन है क्योंकि जीरो तो सर आ सकता है, है कि नहीं है, जीरो यहां तो फिक्स नहीं है आपका। सेम सर इसके साथ सीन है, समझ गए ना आपकी, जीरो यहां आ सकता है क्योंकि जीरो वहां तो फिक्स नहीं है। तो यानी चार ये चार केसेस इसके और चार केसेस इसके। लॉजिक समझ आ रहा है ये? कमेंट में बताइएगा मेरे को, थोड़ा सा लॉजिकल है बट सर ध्यान से सुनेंगे ना बात को तो समझ आएगा। नहीं आता है सर डिस्क्रिप्शन में नंबर है ही, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, कमेंट में भी आप मुझे बता सकते हैं कि जी मेरे को तो समझ नहीं आया, है कि नहीं है सर। तो फेवरेबल केस कितने हो गए देखो, थ्री फैक्टोरियल कितना हुआ सिक्स, सिक्स, सिक्स और बारह, अठारह, अठारह और बारह, सर कितने हो गए फेवरेबल केसेस तीस, यानी टोटल थे छियानवे और उसमें से तीस सर ऐसे नंबर हैं जो किससे divisible है, चार से। और मजे की बात यह है वो तीस नंबर सर फाइव फिगर्ड है और ये छियानवे नंबर भी फाइव फिगर्ड है। तो probability क्या आ गई सर अपनी, तीस बटे छियानवे, पंद्रह बटे चार हो गया और अड़तालीस। सर ये अपना आंसर आ गया। कमेंट में बताइएगा मेरे को किस किस को समझ आया, किस किस को समझ नहीं आया। समझ आया तो सर ठोके लाइक इसी बात पे। अगला सवाल देखते हैं। देखो सर जी आज का लास्ट सवाल देखें, मतलब यही टाइप थे जो आपके आए हुए हैं यूनिवर्सिटी एग्जाम में probability थ्योरी 1 से। इसके बाद क्या है लास्ट, मतलब जो अपनी नेक्स्ट क्लास है उसमें थोड़ी सी हम सेट थ्योरी सीखेंगे probability के लिए, देन उसको फिर कंटिन्यू करेंगे। ठीक है सर। तो क्वेश्चन कहते हैं 12 balls are distributed at random among 3 boxes. तीन आपके पास बॉक्स थे, उनमें जो है 12 बॉलें बांटी गई। What is the probability that first box will contain 3 balls? इसकी क्या probability है कि पहले ही डब्बे में सर 3 बॉल मिल जाएंगी? आप देखें अपने पास टोटल बॉल कितनी है सर, 12 जो है वो बॉल है। अच्छा पहली जो बॉल है वो इन 3 बॉक्स में से किसी में भी जा सकती है, तो कितने तरीके हुए उसको फिल करने के? 3। दूसरी बॉल को भी सर 3, तीसरी बॉल को भी 3, चौथी बॉल को भी 3। तो मैं बोल दूं क्या, 12 जो बॉल हैं उनको हम कितने तरीकों से फिल कर सकते हैं? टोटल नंबर ऑफ केसेस जो आएंगे अपने सर, अ, मेरे को कमेंट में बताइएगा, ये चीज़ समझ आई क्या आपको? 3 रेस टू द पावर 12। क्यों? अ, पहली को कितने तरीके से बांटा जा सकता है सर? 3 तरीके से, क्योंकि 3 बॉक्स है। दूसरी बॉल को भी क्या 3 ही तरीके से बांटा जा सकता है? तो 3 इंटू तीन सर, तीसरी बॉल को इंटू तीन, चौथी बॉल को इंटू तीन, बारहवीं बॉल को भी इंटू तीन। तो sir total number of case कितने आ गए? और 3 रेस टू द पावर 12 आ गए। बात समझ आई? कमेंट में बताना मेरे को, ठीक। अब क्या कहता है, पहले ही बॉक्स में आपने 3 बॉल सर धर दी हैं <laughs> मतलब 3 बॉल इसको दे दी हैं, तो 12 में से कोई 3 बॉल इसके अंदर चली गई, मतलब ट्वेल्व सी थ्री, बारह में से कोई 3 बॉल इसके अंदर चली गई। सर 12 में से 3 बॉल जब चली ही गई हैं तो अब बॉल कितनी बची अपने पास? 9। अब आप देखो पहली बॉल को फिल कितने तरीके से किया जा सकता है सर? 2, दूसरी बॉल को भी 2, तीसरी बॉल को भी 2, और सर नाइन्थ बॉल को भी 2 तरीके से ही फिल किया जा सकता है, क्योंकि पहली बॉल में तो सिर्फ पहले बॉक्स में तो सिर्फ 3 ही बॉल हमें चाहिए। क्वेश्चन के मुताबिक देखें पहले बॉक्स में सिर्फ 3 बॉल चाहिए, बाकी बॉल जो है वो इन दोनों बॉक्स में जाएंगी। तो सर 3 बॉल इसको दे देते हैं तो फिर अपने पास 9 बॉल बचती हैं। एक बॉल को फिल करने के तरीके कितने हैं सर? 2 हैं, तो 2 की पावर 9 आएगा साथ में, इंटू में 2 की पावर 9। ये कैसे केस आए सर अपने? फेवरेबल केसेस। कैसे केस आ गए सर अपने? ये फेवरेबल केसेस आए क्या सर जी? फेवरेबल केसेस आ गए, टोटल नंबर ऑफ केसेस आ गए, तो इंतजार किसका है बोलो? probability, पहला बॉक्स कंटेन 3 बॉल्स, फेवरेबल केसेस कितने हैं, twelve C three into two की पावर नाइन डिवाइड में total number of cases sir कितने हैं, three raise to the power twelve. Got it. तो सर ये कुछ टाइप थे जो आपके यूनिवर्सिटी लेवल पे पूछे गए हैं बेसिक probability से। अभी क्या अपन ने सेट थ्योरी डिस्कस करनी है, फिर थोड़े और एडवांस क्वेश्चन हो जाएंगे, उसके बाद सर probability थ्योरी सेकंड है वो और एडवांस है। ठीक सर, तो आज इतना ही करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सर सब्सक्राइब कर ले चैनल को। आपको अगर समझ आता है मेरा पढ़ाया हुआ तो सर वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आप मुझे इंस्टाग्राम, अपना ट्विटर और Linkedin पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में गिवन है। तो शुक्रिया आप लोगों का टाइम देने के लिए। आपसे सर मैं जल्द मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।